नमस्कार मित्रों, मैं डॉक्टर हितेश शर्मा आज मैं आपके साथ आगमन एवं निगमन विधियों के बारे में चर्चा करूँगा। विद्यार्थियों, आपने शिक्षण की विभिन्न विधियों के बारे में अध्ययन किया है, जैसे कि विद्यार्थी अनुकूल विधियाँ एवं अनुदेशनात्मक विधियाँ। कुछ विधियाँ आपने ऐसी पढ़ी हैं जो कि शिक्षक केंद्रित विधियाँ हैं एवं कुछ ऐसी जो कि छात्र केंद्रित विधियाँ हैं। आज हम उन्हीं में से जो आपकी अनुदेशनात्मक विधियाँ हैं उसके अंतर्गत आगमन एवं निगमन विधियों के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप विचार कीजिए कि प्रभावकारी शिक्षण की विधियाँ कौन-कौन सी है। प्रभावकारी विधियों का अर्थ है जिससे कि विद्यार्थी अध्ययन करने के पश्चात या आपके अध्यापन के पश्चात पूरी तरह से आप जिस अवधारणा, संकल्पना या नियम, सिद्धांत, तथ्यों को कक्षा में पढ़ा रहे हैं, वो विद्यार्थी रुचि के साथ जब पूरा सीख जाता है, इस तरह की विधियाँ कौन सी है जिसमें विद्यार्थी पूरी तरह से सजग रहे कक्षा में, इस तरह की प्रभावकारी विधियाँ कौन-कौन सी है। और आप जानते हैं, आपने कई बार देखा भी होगा कक्षा में कि कई शिक्षक इस तरह से पढ़ाते हैं कि विद्यार्थी बोरियत अनुभव करते हैं, जिसे हम अप्रभावी विधियाँ कहेंगे शिक्षण की। तो प्रभावी जो विधियाँ हैं हमारे पास, उनको हम दो भागों में बांटते हैं। एक है अनुदेशात्मक विधियाँ और दूसरी है विद्यार्थी अनुकूल विधियाँ या विद्यार्थी केंद्रित विधियाँ। तो शिक्षण अधिगम की जो विभिन्न विधियाँ हैं उन्हें हमने मुख्यतः दो भागों में बांटा है, अनुदेशात्मक विधियाँ और विद्यार्थी अनुकूल विधियाँ। हमारी जो अनुदेशात्मक विधियाँ हैं उनमें हमारे पास हैं व्याख्यान विधि, आप सभी परिचित हैं उससे अच्छी तरह से, प्रदर्शन विधि, आगमन एवं निगमन विधि, और विद्यार्थी अनुकूल विधियों में आपने देखा है खेलकूद विधि, प्रोजेक्ट विधि, समस्या समाधान विधि एवं अन्वेषण विधि। मित्रों, अनुदेशात्मक विधियों में हमने जो विभिन्न विधियां हैं जैसे कि व्याख्यान, प्रदर्शन, आगमन एवं निगमन, बातचीत विधि, प्रश्नोत्तरी विधि, इसके अंदर केंद्र में शिक्षक होता है। शिक्षक कक्षा में पूरी तरह से केंद्र में रहता है और वह अपने हिसाब से कक्षा को नियोजन करता है एवं कक्षा का प्रबंधन करता है और उससे विद्यार्थियों को कक्षा में अध्ययन करने में आसानी होती है। विद्यार्थी अनुकूल विधियां में विद्यार्थी सजग रहते हैं। हर विद्यार्थी का कुछ न कुछ भूमिका रहती है, जैसे कि परियोजना विधि है, समस्या समाधान विधि है, अन्वेषण विधि है, भूमिका निर्वाह विधि है, भ्रमण विधि है। इसमें विद्यार्थी पूरे समय सजग रहते हैं और सजग रहकर वह सीखते हैं। जो भी हम प्रकरण, तथ्य, अवधारणा, सिद्धांत कक्षा में पढ़ा रहे हैं उसे अच्छी तरह से सीखते हैं। साथियों, हम आज अनुदेशनात्मक विधियों के अंदर हमारा विषय है आगमन एवं निगमन विधि। आगमन एवं निगमन, जैसे आगमन एवं प्रस्थान आप अच्छी तरह से परिचित हैं। आगमन विधि के अंतर्गत हम विद्यार्थियों को नियम, संकल्पना, अवधारणा बताने के पहले हम उनको उस चीज़ों को परिचित कराते हैं कई सारे उदाहरणों के द्वारा। आप इसे पहले समझिए, जैसे कि आप अपनी कक्षा में सजीव एवं निर्जीव पढ़ा रहे हैं, एक अवधारणा पढ़ाना चाहते हैं आप, सजीव एवं निर्जीव की अवधारणा पढ़ाना चाहते हैं। तो सजीव के कई सारे उदाहरण आप विद्यार्थियों से लेंगे। विद्यार्थी अपने दिन प्रतिदिन की घटनाओं से, अपने आसपास के वातावरण से सजीव वस्तु के बारे में जानते हैं या सजीव किसे कहते हैं इसको अच्छी तरह से पहचानते हैं। तो वह अपने कई सारे उदाहरण वो अपने आप दे सकते हैं अपने पूर्व ज्ञान के आधार पर। आप विद्यार्थियों से पहले कक्षा में उदाहरण लेंगे, फिर आप चित्र दिखाएँगे कि किन्हें आप सजीव कहेंगे, उसके बाद आप कई सारे उदाहरण विद्यार्थियों से पहचान करवाएँगे। इस तरह से आप क्या कर रहे हैं, आप नहीं बता रहे उन्हें कि सजीव की परिभाषा क्या है, सजीव के गुण क्या है, सजीव की विशेषताएँ क्या है। आप सिर्फ उनसे ये जानना चाह रहे हैं कि वो कौन-कौन से वस्तु सजीव है, उनके उदाहरण दीजिए। तो कई सारे उदाहरणों लेकर आप जब विद्यार्थियों से खुद परिभाषा बनवाते हैं, नियम बनवाते हैं और विद्यार्थियों से अंत में आप पूछते हैं कि अब आप बताइए किसको हम सजीव कहेंगे, किसको हम निर्जीव कहेंगे, फिर विद्यार्थी उसके गुण बताएँगे। तो जिस तरह से आप कई सारे उदाहरणों के द्वारा, कई घटनाओं के द्वारा, कई संबंधों के द्वारा जब आप नियम की तरफ जा रहे हैं, अवधारणा की तरफ जा रहे हैं, यह आगमन विधि है। हम और अच्छे उदाहरण से इसे समझते हैं। आपको एक छोटी सी अवधारणा पढ़ानी है अपने प्राथमिक कक्षा में कि फल किसे कहते हैं। इस अवधारणा को पढ़ाने के लिए आप विद्यार्थियों से पूछेंगे कि विभिन्न फलों को विद्यार्थी पहले से जानते हैं। कुछ उदाहरण आप देंगे जैसे कि फल, सेब, चीकू। विद्यार्थी कुछ उदाहरण देंगे पपीता, तरबूज, खरबूज। तो फिर आप कई उदाहरणों को इकट्ठा करेंगे और फिर विद्यार्थियों से पूछेंगे इन सबको मिला के हम किस अवधारणा की आपको जानकारी होती है। तो विद्यार्थी बताएँगे कि हमें इतने सारे उदाहरणों को देके एक फल की अवधारणा होती है। लेकिन कोई विद्यार्थी अगर कहेगा कि किसी सब्जी का नाम लेगा तो वो कहेगा ये सब्जी तो फल नहीं होती है। इस तरह से फिर हम उनको उस अवधारणा के गुणों की ओर ले जाएँगे। तो आपने क्या समझा यहाँ पर कि आगमनात्मक जो विधि है हमारी, उसमें उदाहरणों की पहचान करके संकल्पना, नियम, अवधारणा या सिद्धांत को कक्षा में आप प्रभावी रूप से पढ़ा सकते हैं और इससे विद्यार्थियों में उस विषय के प्रति उनकी रुचि बढ़ेगी। जब वह आगमनात्मक विधि से पढ़ेंगे तो अपने आप विद्यार्थी सजग हो जाएँगे कक्षा में, वो उस अवधारणा को पढ़ने में अपने आप रुचि लेने लगेंगे। उस प्रकरण में, जिस प्रकरण को आप आगमनात्मक विधि से पढ़ा रहे हैं, अपने आप उसमें रुचि उत्पन्न हो जाएगी और विद्यार्थियों को अन्वेषण के लिए प्रोत्साहन मिलेगा, सोचने के लिए, तर्क करने के लिए प्रोत्साहन मिलेगा। कक्षा में विद्यार्थी आप जिस संकल्पना को पढ़ाना चाहते हैं उसके कई सारे उदाहरण ढूंढेंगे, सोचेंगे और प्रस्तुत करेंगे। इसलिए आपने उन्हें कुछ पहले से नियम परिभाषा नहीं बताई, लेकिन विद्यार्थी ने खुद नियम, परिभाषा या सिद्धांत की खोज की। इस तरह से हम आगमन विधि के द्वारा विद्यार्थियों में विषय के प्रति रुचि उत्पन्न कर सकते हैं। तो हमने यह सीखा कि आगमनात्मक विधि उदाहरण या घटना के साथ शुरू होती है और सूत्र, नियम, अवधारणा एवं निष्कर्ष पर समाप्त होती है। तो जब हम निष्कर्ष पर उदाहरण या घटना के साथ प्रारंभ करते हुए और अंत में आपने निष्कर्ष निकाला कि हमने आज यह सीखा कि हम जितने सारे उदाहरण या जितने सारे तथ्य घटना हमने प्रस्तुत की या विद्यार्थियों से प्राप्त किया, उन सबके साथ इसका यह अवधारणा, नियम या सिद्धांत है। तो प्राथमिक कक्षाओं के लिए यह विधि सर्वोपयुक्त है, विद्यार्थियों को इसमें मजा आता है। इस तरह की विधि से पढ़ाएँगे तो आपका अध्यापन प्रभावी होगा। कक्षा में आप नियम से संबंधित समस्या विद्यार्थी को देते हैं। गणित विषय में आप कई कुछ नियम पढ़ाना चाहते हैं। मान लीजिए आप एक नियम पढ़ाना चाहते हैं कि दो विषम संख्याओं का योग सदैव एक सम संख्या होती है, लेकिन सीधे आप उन्हें यह नियम मत बताइए। आप कई सारी विषम संख्याओं का योग बच्चों से करवाइए, उनको तीन चार ऐसे दो दो विषम संख्याओं का योग करने को कहिए और उन्हें निष्कर्ष निकालने दीजिए कि जो परिणाम आ रहा है उसमें क्या समानता है। और विद्यार्थी जब खुद अपना उस परिणाम को समझे और उनमें जो समानता जो आ रही है उसके आधार पर बताएँ कि यह नियम उन्हें समझ में आ गया कि दो विषम संख्याओं का योग हमेशा एक सम संख्या होती है। तो विद्यार्थी आगमनात्मक विधि से स्वयं निष्कर्ष पर पहुँचते हैं। अवधारणा, नियम एवं सिद्धांत को पढ़ाने के में यह विधि बहुत ही सहायक है। दोस्तों, तो आगमनात्मक विधि के आपने क्या मुख्य बिंदु देखे? यह विशेष घटना से सामान्यीकृत निष्कर्ष पर पहुँचने में सहायता करती है। हमने कई विशेष घटना, तथ्य, उदाहरण से हम सामान्यीकरण की ओर जा रहे हैं। तो जो सामान्यीकृत हम नियम, सिद्धांत, अवधारणा पढ़ा रहे हैं, वो हम कई उदाहरणों से शुरू कर रहे हैं या किसी घटना से शुरू कर रहे हैं। तो यह एक विश्वस्त प्रक्रिया है जो कि सामान्यीकृत निष्कर्ष या सूत्र पर पहुँचने में हमारी सहायता करती है। यह मूर्त से अमूर्त की ओर ले जाती है। जो आपका सिद्धांत है, जो आपकी अवधारणा है, वह अमूर्त है और मूर्त वह है जो बच्चा जानता है, जो ज्ञात है उसे। तो ज्ञात से अज्ञात की ओर लेके जा रहा है ये। तो ज्ञात तो उन्होंने अपने दिन प्रतिदिन के घटनाओं में अपने आसपास की कई वस्तुओं को देखते हैं और उन वस्तुओं में से वह उदाहरण या कई घटनाएँ हमें बताते हैं और उन घटनाओं और उदाहरणों से आप उन्हें वह पढ़ाना चाहते हैं जो प्रकरण उनके पुस्तक में दिया गया है उसकी ओर ले जा रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि आगमनात्मक विधि मूर्त से अमूर्त की ओर जा रही है। मित्रों, आगमनात्मक विधि हमेशा आपको अवलोकन को प्रोत्साहित करेगी और यह समान तत्वों और समानता को पहचान कर हमें निष्कर्ष पर ले जाने में मदद करेगी। मित्रों, आगमनात्मक विधि अन्वेषण में सहायक है या सूत्र, नियम और अवधारणा पर समाप्त होगी। अब हम जानेंगे कि निगमनात्मक विधि क्या है। निगमनात्मक विधि ठीक आगमनात्मक विधि का विपरीत है। यह सामान्य से विशेष की ओर ले जाती है। यानी कि पहले हम सूत्र बता दें, पहले नियम बता दें, पहले हम संकल्पना बता दें और उसके बाद फिर हम उसके उदाहरण, अनुप्रयोग, विश्लेषण या उसके आधार पर सवाल करें। हम उदाहरण से समझते हैं। जैसे कि आपने कक्षा में पहले ही बता दिया कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। आपने विद्यार्थियों से ये पता करने को नहीं कहा। आगमनात्मक विधि में हम पहले विद्यार्थियों से कई कोणों को अलग अलग बनवा के उनका योग करवा के उन्हें खुद निष्कर्ष निकालने को कहेंगे कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होता है। किंतु निगमनात्मक विधि में आपने पहले नियम बता दिया कि तीन त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। उसके बाद फिर उसके आधार पर आपने कई सारे गणित में सवाल दिए कि दो कोणों का योग 30 डिग्री एवं 60 डिग्री है तो तीसरे कितने अंश का कोण है, इसे ज्ञात कीजिए। तो जो भी ज्ञात करने वाले हमारे गणित में जो प्रश्न है वो किसी नियम पे, किसी सिद्धांत पे आधारित है, तो वो सारे हमारे निगमनात्मक विधि की ओर इशारा करते हैं, क्योंकि यह विधि हमें अमूर्त से मूर्त की ओर ले जाती है। अमूर्त यानी कि जो हमने नियम बताया, सिद्धांत बताया, वो अमूर्त है और हमें मूर्त की ओर ले जाती है, उसके अनुप्रयोग की ओर, उसके उदाहरणों की ओर। यह सिद्धांत, नियम और तथ्यों के अध्यापन एवं समस्याओं के समाधान में यह विधि हमारी सहायता करती है। जो निगमनात्मक विधि है उसके द्वारा हम समस्या समाधान, निष्कर्ष निकालना, विश्लेषण करना, यह सब बड़ी आसानी से कक्षा में कर सकते हैं। वास्तविक ज्ञान एवं पूर्व ज्ञान को जोड़ने में निगमनात्मक विधि हमारी सहायता करती है। दोस्तों, निगमनात्मक विधि के बारे में हमने समझा कि सूत्र नियम अवधारणा से यह शुरू होगी और समस्या के हल पर समाप्त होगी। यह जो विधि है हमारी, यह समस्या समाधान में प्रयोग करने योग्य है और यह विधि सामान्य से विशिष्ट की ओर ले जा रही है हमें। यह अमूर्त से मूर्त की ओर भी लेके जा रही है हमें। इसमें सिद्धांत, नियम और तथ्य की सूचना हमें दी जाती है। मित्रों, सत्यता की जाँच में निगमनात्मक विधि हमारी सहायता करती है, समस्या समाधान में हमारी सहायता करती है। आगमनात्मक विधि से जो हमने निष्कर्ष निकाला है, यह हम पता कर सकते हैं निगमनात्मक विधि के द्वारा। तो हम ये कह सकते हैं कि आगमनात्मक विधि भी हमारे लिए आवश्यक है और निगमनात्मक विधि, क्योंकि निष्कर्ष हमने कुछ आगमनात्मक विधि से निकाला, उसका जब हम सत्यापन करेंगे उसके लिए हमें निगमनात्मक विधि चाहिए। आगमनात्मक विधि के द्वारा आपने कई सारे उदाहरणों को इकट्ठा किया, घटनाओं को, तथ्यों को, उनके आधार पर कुछ निष्कर्ष निकाला, लेकिन वह निष्कर्ष सत्य है या नहीं है, यह पता करने के लिए हमें निगमनात्मक विधि की आवश्यकता होती है। तो इस तरह से हमने देखा कि निगमनात्मक विधि में स्थापित सूत्र, नियम या सामान्यीकरण का उपयोग किया हमने और समस्या समाधान किया। हम निगमनात्मक विधि की विशेषताएँ देखेंगे कि सामान्य से विशिष्ट की ओर जा रही है ये। पहले सूत्र आया, नियम आया, उसके बाद हमने उसका अनुप्रयोग आया। ये हमें समस्या समाधान में सहायता कर रही है और सत्यता की जाँच में भी सहायता प्रदान कर रही है। और हमारा जो आगमनात्मक निष्कर्ष सही है या गलत है, ये तो हम निगमनात्मक विधि से पता करेंगे। तो आगमन के द्वारा जो निकाला गया है निष्कर्ष, वह सही है या नहीं, ये हमें पता चलेगा निगमनात्मक विधि के द्वारा। तो हमने आज के जो व्याख्यान में हमने अनुदेशनात्मक विधियाँ देखी, विद्यार्थी केंद्रित विधि और शिक्षक केंद्रित विधियाँ। शिक्षक केंद्रित विधि में हमने एक विधि के बारे में विस्तार से देखा, उस विधि का नाम है आगमनात्मक विधि या आगमन विधि, निगमनात्मक विधि या निगमन विधि। आगमन विधि या निगमन विधि दोनों विधि अपने आप में महत्वपूर्ण है और दोनों का कक्षा में समुचित प्रयोग होता है। लेकिन यदि आप एक ही निगमन विधि से पढ़ाने लगेंगे तो कक्षा अपने आप बोझिल और बोरियत से भरी हो जाएगी, विद्यार्थी आपके सजग नहीं रहेंगे कक्षा में और विद्यार्थियों की रुचि धीरे धीरे खत्म होती जाएगी, क्योंकि अनुदेशनात्मक विधियाँ हैं उसमें आगमनात्मक का भी महत्व है और निगमनात्मक का भी महत्व है। गणित विषय में इन दो विधियों का बहुयातायात में हम प्रयोग करते हैं कक्षा में, क्योंकि गणित के विषय में हम कई सूत्र बताते हैं, कई अवधारणाएँ बताते हैं, कई नियम बताते हैं एवं कई सिद्धांत बताते हैं। उन सिद्धांतों को बताने के दो तरीके हमारे पास होते हैं। या तो हम कई सारे उदाहरण दें और उन उदाहरणों के द्वारा निष्कर्ष पर पहुंचे और विद्यार्थियों की मदद करें। हम विद्यार्थियों को पहले से नहीं बताएँ कि यह नियम होता है। जैसे कि एक नियम है यूक्लिडियन, जो हमारी ज्योमेट्री होती है, उसका नियम है कि एक समद्विभावी त्रिभुज है। समद्विभावी त्रिभुज की यदि दो भुजाएँ समान हैं तो उनके विपरीत कोणों का योग हमेशा समान होगा। इसको बताने के लिए आप पहले से अगर नियम बता दिया आपने और उसके बाद फिर उन पर प्रश्न दे दिया कि एक कोण का मान ये है तो समद्विबाहु त्रिभुज के दूसरे कोण का मान निकालिए उसके सामने वाले विपरीत दिशा के, तो वह तो एक उसका निगमनात्मक विधि हो गई। किंतु यदि आप कक्षा में सभी विद्यार्थियों को कहें कि आप जाकर तीन अलग अलग बड़ा, छोटा और बहुत बड़ा त्रिभुज अपनी कक्षा में बनाएँ और समद्विबाहु त्रिभुज होना चाहिए और उन तीन समद्विबाहु त्रिभुज के विपरीत कोणों की माप करें और माप करने के बाद हमें निष्कर्ष निकालें कि उनमें क्या समानता है और विद्यार्थी उसमें समानता निकालेंगे। हाँ, तीनों जो त्रिभुज बनाए हैं उनमें तीनों की कोणों की माप समान आ रही है। इसके अर्थात हम ये कह सकते हैं, नियम या निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जब दो समद्विबाहु त्रिभुज है तो उनके विपरीत कोणों की माप हमेशा समान होगी। तो इस तरह से हमने आगमनात्मक एवं निगमनात्मक विधि की क्या होती है, उनकी विशेषताएं क्या होती है और किस तरह वो हमारे लिए उपयोगी है, इसके बारे में आज चर्चा की। धन्यवाद।